आज मैं आप सभी के साथ एक थाली की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जिसमें मीठा भी है और दो सब्जी है। लगभग ये मैं तीन से चार साल के बाद सारी रेसिपी बना रही हूँ I think मतलब जो ये कटहल है ना, ये तो मैं तीन से चार साल के बाद ही बना रही हूँ, वो भी बेटे की डिमांड पर। वो अभी अपनी बुआ नानी के हाउस गया था तो वहाँ पे उसने खाई थी कि मम्मा जैक फ्रूट की सब्ज़ी बनाना। मुझे भी बहुत पसंद है, मेरे हसबैंड को और मेरे बेटे को भी ये बहुत पसंद है, पर ये अभी छोटी है तो इस तरह की सब्जियाँ वो नहीं खाती है, बट जैसे हम सबको बहुत पसंद है तो हर हर बार सोचती हूँ लाऊंगी बनाऊंगी, बट इस बार चलो ले आई, बन गई फाइनली। तो यहाँ पर मैंने जैक फ्रूट को काटने के लिए पहले थोड़ा सा जो नाइफ है उस पर सरसों का तेल लगा लिया, थोड़ा सा जैक फ्रूट के ऊपर। उससे क्या होता है, पेपर पे रख के कर उसे कट किया, उससे क्या है कि हाथ वगैरह हमारे चिपचिपे नहीं होते, अदरवाइज हम वैसे ही काटेंगे तो चिपचिपे हो जाते हैं। या फिर नींबू लगा के आप इसे कट कर सकते हो। मैंने साबुत नहीं लिया क्योंकि बहुत बड़ा था, तो उसमें से कट करके लगभग ये आधा किलो के करीब हमारा जैक फ्रूट है, यानी कटहल है। अब इसको वैसे काट के इसे पीसेज में मैं कट कर लूँगी। सबसे बड़ी खास बात यह है कि इसमें मैं ना तो इसे डीप फ्राई करूँगी ना बॉईल करके, इसे बहुत तरीके से बनाया जाता है। एक इसकी ड्राई सब्जी भी बनाई जाती है जो मैंने अपनी, मतलब मेरी बुआ है बड़ी, उनके यहाँ पे खाई थी, वो भी मेरी बुआ की बेटी की फ्रेंड ने खिलाई थी, तो वो भी मुझे बहुत पसंद थी, मतलब बहुत अच्छी लगी थी। तो फर्स्ट टाइम मैंने सब्जी वहीं पे खाई थी, मतलब कोटा में। तो यहाँ पे देखिए कढ़ाई में मैंने सरसों का तेल डाला, उसे अच्छे से गर्म कर लिया। उसके बाद यहाँ पर मैंने जो हमारा जैक फ्रूट है इसको कट करके इसमें हल्दी नमक डाल के थोड़ा तेल अच्छे से डाला है और इसे कुक करने के लिए रख देंगे। इसके जो सीड्स होते हैं ना उसके ऊपर एक छिलका सा होता है, तो वो छिलका भी जहाँ जहाँ लगता है ना पके हुए हैं तो वहाँ से मैंने वो छिलका हटा दिया, क्योंकि सब्जी बनने के बाद क्या होता है कई बार वो मुंह में आता है और वो चुभने का उसका थोड़ा सा रहता है। तो इसको उसको निकाल दिया। और इसके सीड्स है ना बहुत अच्छे लगते हैं, और सीड्स का एक अचार बनता है वो भी बहुत टेस्टी लगता है। तो इसे ढक के बस पंद्रह से बीस मिनट में हमारी कुक हो जाएगी। तो यहाँ पर देखिए मैं अब fruit cream बनाऊंगी, तो उसके लिए मैंने तकरीबन एक कप हंग कर ले लिया है। बेसिकली जो जो व्हिपिंग क्रीम से जो फ्रूट fruit cream बनती है ना वो अच्छी नहीं लगती, नॉर्मल वाली अच्छी लगती है। मेरी सिस्टर आई हुई थी तो उसने बोला कि दीदी वो वाली फ्रूट fruit cream बनाना जो आप बनाते हो। तो यहाँ पर मैंने इसमें दो टेबल स्पून के करीब पाउडर शुगर डाल दिया और इसे अच्छे से बिस्कर से बीट कर रही हूँ ताकि काम फटाफट से हो जाए। आप हैंड बिस्कर से भी इसे बीट कर सकते हो। तो ये देखिए इसे अच्छे से ये क्या लाइट और फ्लफ़ी हो जाएगा काफ़ी। इसे चार से पाँच मिनट तक इस तरह से मैं इसे बीट करूँगी ना तो ये लाइट और फ्लफ़ी ये हो जाएगा। इसके अंदर मैं क्या करूँगी, एक पैकेट पूरा अमूल फ्रेश क्रीम का डाल दूंगी। इसे कंटिन्यूस बीट करते रहिए, अगर विस्कर नहीं है तो हैंड विस्कर से यूज़ कर लीजिएगा। अब यहाँ पर मैंने पूरा एक छोटा वाला जो 200 ml का फ्रेश क्रीम का पैकेट आता है वो लिया और वो इसके अंदर मैं डाल दे रही हूँ।
विपिंग क्रीम मत डालिएगा, ऐसे बना के एक बार ट्राई कीजिएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। मतलब एक्स्ट्रा मीठा भी नहीं होता और बट मीठा मीठा भी हमें खाने को मिल जाता है, जैसे जो मीठे के बहुत शौकीन होते हैं ना, इस तरह से। अब इसके अंदर ये भी बहुत गाढ़ा है तो इसमें मैं थोड़ा सा दूध ऐड कर रही हूँ। कितना गाढ़ा पतला चाहिए उस हिसाब से, कंसिस्टेंसी के हिसाब से हम यहाँ पर दूध डालते जाएँगे। तो क्योंकि इसमें क्या होगा, जब हम फ्रूट्स ऐड करेंगे ना तो फ्रूट्स डालने के बाद भी थोड़ा सा कई कई फ्रूट्स पानी छोड़ देते हैं तो वो थोड़ा सा पतला हो जाता है। वो फिर उस हिसाब से हम इसमें, अगर बाद में गाढ़ा लगेगा तो बाद में हम इसे और पतला कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो यहाँ देखिए, इसे इसे भी मैं बीटर से कर देती हूँ ताकि फटाफट से हो जाए और एक स्मूथ सी इसकी कंसिस्टेंसी बन जाए। तो देखिए, मैंने इसको इतना गाढ़ा रखा है, मतलब बहुत इसको पतला नहीं रखा है। और फ्रूट रायता होता है ना, वो भी बहुत अच्छा लगता है। तो ये देखिए यहाँ पे, अब यहाँ पर मेरे पास ज़्यादा फ्रूट्स नहीं थे, एक एप्पल, बनाना और मैंगो, मैंने तीन फ्रूट्स यहाँ पर लिए। थोड़े से मैं ड्राई फ्रूट्स डाल दूंगी। अगर आपके पास अनार हो या कोई और फ्रूट हो तो आप वो भी ले सकते हो। फ्रूट्स को मैंने कट कर लिया। अब तब तक यहाँ पर देखिए जो हमारी कटहल थे ना, वो बनकर पक गए हैं। मतलब इसको सबसे बड़ी चीज़ है तला नहीं है, उसके बाद भी इसका जो टेस्ट है ना, मैं बोलूँगी बहुत ही बढ़िया आता है। क्योंकि इस तरह से जब बनाते हैं ना, एक रहता है हमें गिल्ट रहता है कि भाई हम फ्राई की हुई सब्जी खा रहे हैं बहुत ज़्यादा तेल की। अब देखिए बाकी का तेल भी कढ़ाई में हमारा रह गया, बहुत ज़्यादा तेल भी इसने ऑब्जर्व नहीं किया, थोड़ा सा तेल कढ़ाई में <laughs> ऑलरेडी रह गया। ये देखिए मेरे थोड़े से गिर गए। अब यहाँ पर इतनी देर में अब हमारे जो फ्रूट्स कट हुए थे, मैं इनको हमारी जो हमने fruit cream का मिक्सचर बनाया था इसके अंदर सारे फ्रूट्स डाल के इसे मिक्स कर दिए। यहाँ पे थोड़े से ड्राई फ्रूट्स में मैं डाल रही हूँ किशमिश, थोड़े से बादाम बिल्कुल फ्लेक्स वाले चॉप करके, और थोड़े से डाल दिया है कि सॉरी इलायची। आप चाहो तो केसर भी डाल सकते हो। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। आपको अगर कंसिस्टेंसी इसकी पतली चाहिए तो आप पतली भी कर सकते हो। मैंने थोड़ा सा गाढ़ा गाढ़ा कंसिस्टेंसी का रखा है, ऐसा ही बहुत अच्छा लगता है। अभी देखिए इसको सर्व करते हैं, ठंडा करके सर्व कीजिएगा, बहुत बढ़िया लगता है। ऊपर से थोड़े से गार्निशिंग में चॉप किए हुए यहाँ पे फ्रूट्स डाल देते हैं, थोड़ा सा एप्पल, थोड़ा सा मैंगो और थोड़ा सा किशमिश। बाकी बहुत सारी रेसिपी मैंने थाली की और भी शेयर की हुई है, आप देख सकते हैं यूट्यूब चैनल पर, पेज पर। अब चलिए सब बाकी अब सब्जी की तैयारी करते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने लहसुन ले लिया। kathal ki sabji के अंदर होता है क्या, लहसुन की थोड़ा सा ज़्यादा ही जाता है। तो यहाँ पर तकरीबन मैंने एक से डेढ़ कली लहसुन को छील छील लिया है और यहाँ पर थोड़ा सा जिंजर ले लिया, सॉरी हरी मिर्ची ले ली है। जिंजर मतलब जिंजर मेरे पास था नहीं, जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली का पेस्ट बना के आप इस तरह से डाल सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए तकरीबन मैंने दो से दो टेबल स्पून, दो से तीन टेबल स्पून के करीब ऑयल ले लिया है। इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा तेल गर्म होने के बाद जीरा। आप चाहो तो खड़े मसाले डाल सकते हो, बट इस सब्जी में मुझे खड़े मसाले बेसिकली नहीं पसंद है। अगर आप लोग डालते हो तो डालिएगा। तो हमने जो पेस्ट बनाया था ना, अभी इसको डाल के इसे थोड़ी देर के लिए कुक करेंगे। अब ये कुक हो रहा है तब तक हम पीसेंगे हमारे कटे हुए प्याज मतलब प्याज डाल देंगे इसके अंदर। तो यहाँ पर मेरे मीडियम साइज़ के सात से आठ प्याज हैं, छोट मतलब छोटू छोटू सी साइज़ के ये प्याज हैं। तो इसको भी हम पीस लेंगे, बिल्कुल एक फाइन मतलब बारीक सी इसकी प्यूरी बना लेंगे। तो ये देखिए हमारे प्याज भी पिस चुके हैं, इतनी देर में हमारा जो जो पेस्ट था लहसुन और हरी मिर्ची का, ये भी देखिए पक गया है। इसमें डाल देंगे हम हमारे ये बारीक कटे हुए प्याज मतलब कटे हुए नहीं, पिसे हुए प्याज। किसको कौन कौन सी सब्ज़ी पसंद है, क्योंकि एक सब्ज़ी की रेसिपी और मैं इसमें बनाने वाली हूँ, कमेंट करके बताइएगा। और आप मेरी वीडियो कहाँ से देख रहे हो ये भी ज़रूर बताइएगा। देखिए अब हमारे इस प्याज को हम पका लेंगे, तब तक हम हमारे यहाँ पर टमाटर चॉप करेंगे। स्टेप बाय स्टेप करेंगे ना तो बहुत ज़्यादा टाइम नहीं जाता। वीडियो बनाते हैं तो इस तरह से लंबे मतलब तीन से चार, तीन रेसिपी का वीडियो हो गया तो थोड़ा सा टाइम लगता है। बाकी बिना वीडियो के अगर ये बनाते हैं ना तो फटाफट से हमारा जो ये खाना है ना, एक घंटे के अंदर हमारी थाली बन के तैयार हो जाती है। तो ये देखिए हमारे यहाँ तीन से चार, तीन से चार मैंने टमाटर लिए हैं, छोटी साइज़ के ही थे। अब थोड़ी देर के लिए प्याज को हम पकने देते हैं, अभी नहीं पकाए, इसको ढककर छोड़ देती हूँ। तब तक यहाँ पर हमारे Rajasthan की फ़ेमस, यहाँ तो मिलती है मतलब kachri मिर्ची जिसे हम बोलते हैं, तो इसकी बनाऊँगी मैं सब्ज़ी, ये मुझे बहुत ही बहुत पसंद है। और इसकी चटनी भी बनती है, वो भी बहुत बढ़िया लगती है, इसका अचार भी होता है, वो भी बहुत टेस्टी लगता है। इसको मैं थोड़ा सा स्मेल इसलिए कर रही थी, उससे पता चल जाता है कि कड़वा तो नहीं है। बाकी आप टेस्ट कर लीजिए, देखने से और थोड़ा सा स्मेल से भी पता चल जाता है कि कैसा है, क्योंकि कड़वी हो गई, एक भी निकली कड़वी तो सारा टेस्ट है ना कड़वा कर देगी सब्जी। तो यहाँ पे थोड़ा सा पैन में तेल डाला, उसमें जीरा हींग डाला और सारी इस हमारी चॉप की हुई सब्जियों को डाला। तो ध्यान रखिएगा, या तो टेस्ट कर लीजिएगा थोड़ा सा, क्योंकि टेस्ट कर लीजिएगा और आपको अंदाजा नहीं है तो उससे क्या है, अगर कड़वी है तो हटा दीजिएगा। यहाँ पे सारे मसाले डालेंगे। मसालों में मैंने डाला है थोड़ा सा रेड चिली, धनिया पाउडर, नमक और हल्दी। अपने टेस्ट के हिसाब से यहाँ पे मसाले डालेंगे, क्योंकि हरी मिर्ची भी हमने डाली है तो वो भी थोड़ी तीखी है, तो उस हिसाब से धनिया, हल्दी, मिर्ची, नमक, बस बेसिक सिंपल से मसाले हम इसमें डालने वाले हैं। वो सब्जी हमारी इतनी देर में पक रही है, तब तक के लिए यहाँ पर हमारा देखिए जो प्याज है वो भी पक गया है। इसमें डाल देंगे हम हमारा जो हमने टमाटर की प्यूरी बनाई थी उसे। तो बस हमारा जो fruit cream है वो बन के तैयार हो गया है और अभी हमारी बन रही है, मतलब kachri मिर्ची की हमारी सब्जी बन रही है, इधर ये प्यूरी भी पक रही है। अब यहाँ पर मैं थोड़ा सा, ज़्यादा नहीं, तकरीबन दो से तीन टेबल स्पून मैंने फ्रेश कर्ड ले लिया है, मतलब बहुत खट्टा दही नहीं है ये। इसे ग्राइंड कर लेंगे, बट मैंने इसे ग्राइंड नहीं किया, ऐसे ही डाल दिया, भूल गई थी, तो ग्राइंड करके डालेगा और लगातार चलाइएगा। और इसके बाद इसमें हम मसाले डालेंगे, सिंपल मसाले डालूँगी मैं बिल्कुल। दो चम्मच मैंने डाला है कश्मीरी रेड चिली पाउडर, एक चम्मच प्लेन मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा एक चम्मच के करीब यहाँ पर धनिया डाला है। तो देखिए सब्जी को थोड़ी देर पकने देंगे, साइड से ऑयल जब छोड़ने लग जाए इतनी देर तक हम इसे पकाएँगे। थोड़ा सा पानी इसके अंदर डालेंगे और इसे थोड़ी देर और कुक करेंगे अच्छे से। इसके बाद कुक होने के बाद पानी मतलब जब बॉईल आ जाएगा उसके बाद हमने जो कटहल को पकाया था वो कटहल हम इसके अंदर डालेंगे।
और इसे मिक्स करेंगे। अब इसे हम पकाएँगे ढककर, जिससे अब देखना थोड़ी देर बाद ढककर जब पकाते हैं ना तो इसका जो तेल होता है ना वो ऊपर की तरफ़ आ जाता है। तो देखिए ढककर पकाया, जो उसमें हमने तेल डाला था सारा ऊपर आ गया, कलर पूरी तरह से इसका चेंज हो चुका है। थोड़ा सा इसके ऊपर डाल रही हूँ मैं कसूरी मेथी और थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए हरा धनिया। तो बहुत ही यम्मी और टेस्टी हमारी ये सब्ज़ी बनी थी। तो तीनों चीज़ें हमारी बनकर तैयार हैं। I hope आप सभी को वीडियो पसंद आया और एक थाली आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो ये बन गई है हमारी यहाँ पर kathal ki sabji और उधर भी बन चुकी है हमारी kachri ki sabji। वो तो मतलब पाँच मिनट में बन जाती है। तो चलिए आप लोगों को प्लेट दिखाती हूँ। तो यह है हमारी कटहल, fruit cream, kachri और साथ में पराठा। तो चलिए, अगर वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट कीजिएगा। Thanks for watching, bye bye.